Dear students, welcome to Gate Smashers. इस video में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं socket programming in computer networks और socket programming से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं गाइस, सारे के सारे इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा, जो कि आपके competitive exams, even college university exams, even आपके इंटरव्यूज में भी बहुत ज्यादा हेल्पफुल होंगे। तो गाइस फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक आपने नहीं किया, और अगर कर भी दिया है तो और डिवाइसेस से सब्सक्राइब करवा सकते हो। इवन आपको टास्क ही दे रहा हूं, कम से कम एक सब्सक्राइबर आपको आज ही के दिन लेके आना है, और अगर कर लोगे तो कमेंट सेक्शन में डन जरूर लिख देना। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे socket programming एक्चुअल में है क्या? Socket programming is a way, वो मेरे को क्या प्रोवाइड करता है? It is a way that how applications will be communicating with each other over the internet. मतलब इंटरनेट के ऊपर एप्लीकेशंस आपस में कैसे कम्युनिकेट करती हैं, कैसे डेटा ट्रांसफर करती हैं, that is a socket programming. अब यहाँ पे सॉकेट का मतलब क्या है? Socket is what? Socket is a node. आप नोड बोल सकते हो, एंड पॉइंट बोल सकते हो। मतलब कहने का कि आप एक तरह से ये बोल सकते हो कि यार जो एप्लीकेशन लेयर है ना, एप्लीकेशन लेयर में कोई ना कोई एप्लीकेशन के थ्रू ऑब्वियसली डेटा जनरेट होगा और वो कहां पे जाएगा? दूसरे नोड के एप्लीकेशन लेयर तक पहुंचाना है। तो एक्चुअल में जो सॉकेट है that is the end point, node बोल सकते हो, मशीन बोल सकते हो, कुछ भी आप बोल सकते हो। तो मैं आपको ना रियल लाइफ एग्जांपल से समझाऊंगा। जो ये कमांड्स हैं, जो ये सारी सिस्टम कॉल्स है ना, इन कॉल्स से रिलेटेड है। ये सिस्टम कॉल्स का क्या फंक्शनैलिटी है, कैसे एक्चुअल में कम्युनिकेशन होता है, इसको मैं आपको रियल लाइफ एग्जांपल से समझाऊंगा, क्योंकि कई बार आपको इस तरीके से पूछ लेते हैं तो आप इजीली आंसर कर सको और हमेशा याद रहेगा आपको। तो देखो, सबसे पहले अगर मैं ये बात करूं तो ये मैंने जो डायग्राम लिखा है ये एक तरह से आपका फ्लो चार्ट है, किसका? सर्वर का। मतलब ये जितनी भी कमांड चल रही हैं, जितना भी एक तरह से फ्लो होगा, पहले सॉकेट, फिर Bind, Listen, Accept, ये सारा ये सर्वर की लिखी है। और यहाँ पे जो लिखी है this is what a client machine. ये किसकी लिखी है? क्लाइंट मशीन की यहाँ पे लिखी है। अब देखो, सबसे पहले सर्वर और अगर हम क्लाइंट की बात करें तो सर्वर पे क्या है? सॉकेट, और क्लाइंट पे क्या है? Socket. So what is the meaning of the socket? Socket सबसे पहली system call है। उसका काम क्या है? उसका काम है एक तरह से आपको जो एंड पॉइंट है उसको एक्टिवेट करना, मतलब मशीन को या नोड को एक्टिवेट करना। सॉकेट के अंदर हमारे पास तीन आप कह सकते हो पैरामीटर्स हैं। सबसे पहला पैरामीटर होता है यहाँ पे डोमेन, डोमेन के बाद होता है हमारे पास यहाँ पे टाइप, और टाइप के बाद होता है हमारे पास प्रोटोकॉल। ठीक है, अब डोमेन में हम लोग क्या बताते हैं? डोमेन में हम बताते हैं कि यार I P V four है या I P V six network का हम यूज कर रहे हैं, तो वो चीज हम यहाँ पे मेंशन करते हैं। टाइप की अगर हम बात करें तो whether we are using the datagram service और whether we are using the stream service, मतलब टीसीपी का यूज कर रहे हैं या यूडीपी का। अगर टीसीपी का यूज करते हैं तो हम उसको मेंशन करते हैं sock underscore stream, sock underscore stream. और अगर हम अगर हम किसको, अगर हम डेटाग्राम सर्विस को यूज करें, यू डी पी को यूज करें, तो that is sock underscore D G RAM. Getting the point? तो ये कुछ कुछ पॉइंट्स हैं, मे बी आपको पूछ लें, इस तरीके के पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए। प्रोटोकॉल की अगर हम बात करें तो जैसे I P के केस में प्रोटोकॉल की वैल्यू जो है यहाँ पे क्या होगी, जीरो वैल्यू हम मेंशन करते हैं। तो प्रोटोकॉल का नंबर, टाइप और डोमेन, ये चीज आपका सबसे पहला पॉइंट है। मतलब एक तरह से आप कह सकते हो क्लाइंट के केस में भी सॉकेट सेम ही चीज है, उसमें भी ऐसे ही होगा और सर्वर में भी ऐसे ही होगा। मतलब आप सबसे पहले एंड पॉइंट को इनिशियलाइज कर रहे हो और मशीन को इनिशियलाइज कर रहे हो। इसी को अगर हम रियल लाइफ एग्जांपल से देखें तो देखो रियल लाइफ एग्जांपल मैंने यहाँ पे क्या बनाया है, यहाँ पे मैंने बताया बनाए हैं दो टेलीफोन, ठीक है ना। लैंडलाइन नेटवर्क की अगर हम बात करें तो पब्लिक स्विच टेलीफोन नेटवर्क का एग्जांपल लिया है। तो ये एक तरह से आपके क्या है, दो एंड पॉइंट है, मतलब एक ये टेलीफोन और एक ये टेलीफोन। तो यानी आप बोल सकते हो सॉकेट का मतलब क्या है, सबसे पहले आपको टेलीफोन इंस्टॉल करने पड़ेंगे। मतलब आपने अपने घर में भी लगा लिया, आपके फ्रेंड के घर में भी लग गया, मतलब पहला केस हो गया that is socket, socket आपका बन गया, ठीक है ना, एंड पॉइंट आपके बन गए। अब कम्युनिकेशन अभी थोड़ी ना स्टार्ट होगा, कम्युनिकेशन कब स्टार्ट होगा, अब नेक्स्ट सर्वर के केस में यहां पे क्या होता है, Bind. Bind का मतलब क्या है, एड्रेस। Bind का मतलब क्या है, एड्रेस एसोसिएट करना। या आप अगर टेलीफोन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करो तो टेलीफोन नंबर एसोसिएट करना। अभी तो सिर्फ आप बॉक्स लेके आए हो, लेकिन अभी कोई नंबर उसको एसोसिएट नहीं किया। अब हम क्या करेंगे, टेलीफोन नंबर जो है वो एसोसिएट करेंगे। और इस केस में आप कह सकते हो कि सर्वर को हम एक एड्रेस, कौन सा एड्रेस, सॉकेट एड्रेस। और socket address is a combination of I P address plus port number. Getting the point? तो आप अगर I P V four का ले रहे हो तो बत्तीस बिट का I P V four का एड्रेस होता है, that is a logical address, plus sixteen bit का हमारा क्या होता है, पोर्ट नंबर होता है। तो आप कह सकते हो कि अड़तालीस बिट का सॉकेट एड्रेस आप असाइन कर रहे हो किसको, सर्वर को। Getting the point? तो ये दूसरा काम है। और Bind को अगर आप रियल लाइफ एग्जांपल से देखोगे तो आप ये बोल सकते हो कि लेट से इस टेलीफोन नंबर को भी मेरे को एक एड्रेस देना है और इसको भी मुझे एक एड्रेस देना है, तो वो हम एड्रेस Bind कर रहे हैं। Then आ जाता है हमारे पास Listen. Listen का मतलब क्या है, नंबर दे दिया। अब सर्वर क्या है, पैसिव मोड में। सर्वर जो है अभी पैसिव मोड में एक तरह से वेट कर रहा है कब कोई क्लाइंट आए, कब कोई फोन आए, ठीक है ना। जैसे आप कह सकते हो कि अगर ये मेरा सर्वर है तो सर्वर पे आपने एड्रेस दे दिया, एड्रेस देने के बाद आपने उसमें वो आने लग जाती है ना, रिंग आने लग जाती है। जब आप रिसीवर उठाते हो तो रिंग आती है, लगातार बजती रहती है, वो वाला, ठीक है। लेकिन अभी तक कोई कॉल नहीं आई, तो वेट कर रहा है सर्वर यहाँ पे Listen कमांड के थ्रू कि भैया अब कोई कमांड आई, अब कोई रिक्वेस्ट आई, अब कोई रिक्वेस्ट आई। और यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट क्या है, बैकलॉग। बैकलॉग एक क्यू है। बैकलॉग में हम मेंशन क्या करते हैं, क्यू की लेंथ मेंशन करते हैं, और उस क्यू में हम रखते क्या है, जितनी रिक्वेस्ट आती जाएंगी मल्टीपल क्लाइंट से, उन सारी रिक्वेस्ट, पेंडिंग रिक्वेस्ट को हम क्यू में डालते जाएंगे। और जब क्यू में आ गई और let's say अगर क्यू भर गई तो हम क्लाइंट को मैसेज कर देंगे भैया अभी हमारी क्यू भर चुकी है तो अभी कनेक्शन नहीं बनेगा, कुछ देर बाद करना। और जब ये क्यू में से कुछ एक को, एक या दो को मैं उठा के Accept करूंगा। Accept करने का मतलब क्या है, ऑब्वियसली अब मैं कॉल को उठाऊंगा। मतलब अगर आप बात करो तो यहाँ पे मैं वेट कर रहा हूं कि अब कोई कॉल आए, अब कोई कॉल आए, that is the listen. और जैसी कोई कॉल आई मैंने रिसीवर उठाया और बात करनी स्टार्ट कर दी। तो ये यहाँ पे मेन कहानी यहां तक। अब अगर हम बात करें क्लाइंट की तो सॉकेट ऑलरेडी बता चुका हूं। उसके बाद आ गया कनेक्ट। कनेक्ट मतलब नंबर डायल करना। आपने रिसीवर उठाया और नंबर जो है वो डायल करना स्टार्ट किया, that is what a connect system call. अब इसमें आप क्या दोगे, कनेक्ट में आप दोगे सर्वर का सॉकेट एड्रेस, उसका आईपी एड्रेस और पोर्ट नंबर, ताकि हम यहाँ पे वो सर्वर Listen कर सके। और जैसी उसके पास रिक्वेस्ट आई उसने क्यू में डाल दी, उठा के फिर उसने Accept करवा ली। Accept करते ही कम्युनिकेशन यहाँ पे बन गया। मतलब जो हम टीसीपी की बात करते हैं ना, थ्री वे कम्युनिकेशन, मतलब यहाँ पे आप कह सकते हो कि कनेक्शन जो है वो एस्टेब्लिश्ड हो गया। यहाँ पे सीई मतलब कनेक्शन एस्टेब्लिश हो गया। जब कनेक्शन एस्टेब्लिश हो गया, इसने कॉल की, नंबर डायल करके कॉल की और इसने उठा ली वो कॉल। जब कॉल उठा ली, Accept कर ली, अब उसके बाद क्या करना है, उसके बाद तो आपस में बात ही करनी है। तो बात करने के लिए Send, रिसीव, रिसीव, Send, मतलब पहले ये बोला, इसने सुना, इसने बोला, इसने सुना, वही चीज यहाँ पे चल रही है। तो Send मतलब एक तरह से आप कह सकते हो राइट system call की तरह काम करता है, और रिसीव का मतलब क्या है, Read, Read करना मतलब सुनना, या फिर आप कह सकते हो Accept करना, और Send का मतलब क्या है, राइट करना, लिखना, भेजना। तो इस तरीके से दोनों आपस में एक दूसरे के साथ, क्योंकि टू वे कम्युनिकेशन होता है तो दोनों तरफ कम्युनिकेशन हो गया। जब कम्युनिकेशन कंप्लीट हो गया तो फिर क्या करते हैं, रिसीवर रख दिया, हैंग अप कर दिया, मतलब Close कर दिया। तो Close करने के बाद ऑब्वियसली टर्मिनेट हो जाएगा। दोबारा से फिर आप कर सकते हो connection establish. But this is how all these socket programming commands will be useful, ठीक है ना। तो इससे रिलेटेड आपको कहीं ना कहीं क्वेश्चन आ सकता है, तो आप इससे ज्यादा मेरे को नहीं लगता कहीं पे पूछेंगे। This is more than sufficient. Thank you.